हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बेस्ट मैथ के channel quick tricks by Sahil sir. आप सभी का स्वागत है। सेटिस्फैक्टरी सॉल्यूशन ऑफ मैथ आपके सामने मैं रखने वाला हूं और आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो काफी खास है, जो है venn diagram. अक्सर ये टॉपिक स्कीम ऑफ थिंकिंग से निकल गया था, अचानक से याद आया कि यार venn diagram तो पेपर में बहुत ज्यादा पूछा जाता है और इसके क्वेश्चंस तो आने बिल्कुल बिल्कुल मतलब कंफर्म है कि क्वेश्चन आएंगे। अगर वो क्वेश्चन बनाना चाहता है दो से तीन नंबर का तो ये क्वेश्चन जरूर आने वाले हैं। तो मैं चाहूंगा कि वीडियो को आप शेयर कर दें अपने दोस्तों तक, प्यारे भाइयों और बहनों तक, सब तक ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए आपके माध्यम से और फटाफट से शेयर कर दिया जाए। आइएगा स्टार्ट करते हैं आज की इस प्यारी सी क्लास को। जरूर आएगा भाई, हाँ जी। अनअकैडमी पर मेरा नया बैच आ रहा है, रैंकर्स बैच उसका नाम है। सारी सब्जेक्ट और सारे एजुकेटर्स मिलेंगे आपको। अगर आप SSC CGL, SSC MTS, SSC GD या कोई भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हो तो आज ही वो दिन है जब अपनी प्रिपरेशन आप शुरू कर सकते हो। Sahil ten as a code लगाकर मेरे साथ आज ही जुड़िए। खास मौका क्या है, ऑफर आ चुका है इकतालीस परसेंट ऑफ का और साहिल टेन लगाकर मेरे नए कोर्स में जुड़ने के लिए अनअकैडमी मेहरबान है। तो Sahil ten as a code लगाकर आप मेरे साथ जुड़िए अनअकैडमी पर, जहां आपको एक्सटेंशन मिलने वाला है छह महीने का। अगर आप बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो अठारह महीने का मिलेगा, चौबीस महीने का लेते हैं तो तीस महीने का मिलेगा। अल्टीमेट चीज है, साहिल टेन लगाकर अभी जुड़ जाइएगा। ऑफर केवल वैलिड है बारह अगस्त तक, तो जुड़ जाना है ना पहले ही, है ना। और कल होगा, कल चार बजे तैयार रहना, कल मंगलवार है, चार बजे तैयार रहना। आखिरी प्रहार करेंगे ग्रुप डी पर, फॉर्मूला रिवीजन करने वाले हैं। सेकंड पार्ट, पहला पार्ट बहुत ज्यादा हिट रहा, बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहा, बहुत सारे बच्चों को बहुत कुछ सीखने को मिला। सेकंड पार्ट भी उससे भी ऊपर रहेगा, ये मेरी गारंटी है। आप लोगों को बस जुड़ना है टाइम पर, चार बजे कल आ जाना और साढ़े पांच बजे वही अपना जो एनटीपीसी का सेट चलता है वो चलेगा, ठीक है माय डियर। और ये सोलह तारीख को धमाका होने वाला ही है, मैथ के महामुकाबला होगा मेरे साथ, दो घंटे जुड़ना, मजा आ जाएगा आपको। तो चाहेंगे वीडियो शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक। आइए, अंतिम डोज चल ही रहा है वाईफाई स्टडी पर ग्यारह बजे सुबह डेली। ये मेरी बुक है, फ्लिपकार्ट अमेजोन पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर मैं पीडीएफ डाल दूंगा हर सेशन की। पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, आराम आराम से क्वेश्चनों को समझना शुरू करेंगे। जो बच्चा नया है उसको भी समझ में आ जाएगा, जो बच्चा पुराना है उसको भी समझ में आ जाएगा, लेकिन शुरुआत क्वेश्चन के द्वारा की जाएगी। आपका समय शुरू होता है अब। चलिए जामा पहनाइए इस क्वेश्चन को।
तो इतना खूबसूरत ये प्रश्न आपके सामने पेपर में आने वाला है। देखिए बोला गया है कि किसी परीक्षा में 75 परसेंट अंग्रेजी में, अड़सठ परसेंट गणित में। मेरी तरह ऐसा गोला नहीं, फटाफट गोला बनाना है। तो आप ये कह रहे हैं सर कि इंग्लिश में कितना, इंग्लिश में 75 परसेंट, ऐसा आपने बोला। मैंने कहा ठीक है भाई। मैथ में कितना सर, मैथ में कितना, 68 परसेंट। अब ये बात की जा रही है कुल की, कुल है ये, ठीक है सर। 60 परसेंट प्रत्याशी इन दोनों विषयों में पास हुए, तो 60 परसेंट दोनों में आ गए। ये जो venn diagram है ये पास का venn diagram है। टोटल अंग्रेजी में इतने हुए हैं, टोटल मैथ में इतने हुए हैं, दोनों में 60 हुए हैं। तो अकेले मैथ में कितना, 8 परसेंट, अकेले अंग्रेजी में कितना, 15 परसेंट। अब अंदर अंदर के जोड़कर आप ये देख सकते हो कि कुल मिलाकर पास कितने हुए हैं। तो यहां देखेंगे 70 और 83 परसेंट कुल पास हुए हैं। 83 परसेंट अंदर अंदर को जोड़कर आप देख सकते हैं कि कुल पास इतने हुए हैं। तो क्या बोला जा रहा है कि दोनों विषयों में फेल होने वाले कितने प्रतिशत हैं। तो हमेशा कोई भी चीज 100 परसेंट होती है, तिरासी परसेंट पास हुए हैं तो 17 परसेंट फेल हुए होंगे। 100 में से आपने 83 को घटा दिया। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन होता है, कोई और चीज मत लगाना। venn diagram अपने आप में one of the best concept है, दिमाग लगाना ही नहीं है कहीं पर। मेरे दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपने क्वेश्चन को जामा पहना दिया होगा बढ़िया वाला। कुछ नहीं करना, पास वाले में लगाया, पास पास वाले ले लिए, बीच में कॉमन था जो कॉमन ले लिया, और सबको जोड़ोगे ना तो ये पास वाला ही है सारे। तो 83 परसेंट पास हो रहे हैं तो 17 परसेंट फेल हो रहे हैं, बस खत्म। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। आप लोग फिर से जामा पहनाएंगे। अब मैंने एक क्वेश्चन सिखा दिया, अब जो नए बच्चे हैं उन क्वेश्चनों को ये बनाना है, और जिनको आता है उन्हें 20 सेकंड में करना है, और जिनको नहीं आता उन्हें 30 सेकंड में करना है। समय शुरू करता हूं अब, करिए करिए, come on guys come on. Time सब हो गया, टाइम सब हो गया। और कोई ट्रिक व्रिक नहीं होती है। कुछ बच्चे सोचेंगे इसको जोड़कर वो कर तो समझ में ही नहीं आएगा, फिर आगे मान लो क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल देगा ना तो तुम्हारी पिक्चर गुल हो जाएगी, इसलिए दिमाग से। तो मैंने क्या कहा सर, 38 परसेंट हिंदी में, 38 परसेंट हिंदी में, ओके सर गोला बनाया। 32 परसेंट अंग्रेजी में, अच्छा फेल हो गए तो ये फेल वाला बना रहे हो इसका मतलब आप। मैंने कहा हाँ यार सही कह रहे हो आप, सही समझे आप। और 24 परसेंट दोनों विषय में, अच्छी बात है।
तो यहां मैं देखता हूं सर चौदह परसेंट यहां अकेले हिंदी में फेल हुए हैं और आठ परसेंट अकेले अंग्रेजी में फेल हुए हैं। तो कुल मिलाकर फेल होने वाले बत्तीस और दस बयालीस और चार छियालीस परसेंट। तो छियालीस परसेंट फेल वाले परसेंटेज है। आई बात समझ में? तो पास कितने? बोले सर चौवन परसेंट। वायर हो गया गजब, खींच पा रहे हो मीटर, मजा आ गया। हाँ या ना में एक बार जवाब दे दीजिए जोरदार तरीके से, बोले यस सर, पूरा क्लियर हो रहा है। कई बच्चे सोचेंगे अरे सर एक मेथड आता है जहां पर इन दोनों को जोड़ दिया और उसको घटा दिया, तो देखो सर छियालीस आ गया और डायरेक्टली सौ में से घटा दो चौवन आ जाएगा। ये मेथड यहीं तक ही ठीक है यार, सबको आता है ये मेथड, कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन जब प्रश्न की लैंग्वेज घूमेगी, तीन गोले आएंगे, डिब्बा गोल हो जाता है बच्चे का। तो मैं उस चीज पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता जो थोड़ी देर चले, जैसे चाइना की। हमें विश्वास करना है अपने मेथड पर, ये शानदार है, गजब का है, और इसीलिए venn diagram पढ़ा रहा हूं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रख रहा हूं, देखते हैं कौन बनाता है। आपका समय शुरू करता हूं, अब तसल्ली से करना है ना, जल्दबाजी नहीं है, करिएगा। जामा पहनाइए, कम ऑन गाइस कम ऑन। किसी परीक्षा में साठ परसेंट उम्मीदवार हिंदी में, सत्तर परसेंट उम्मीदवार गणित में पास हो गए, चालीस परसेंट उम्मीदवार उन दोनों विषयों में पास हो गए। अच्छी बात है, लो भाई कुछ नहीं लगता, दो सेकंड लगते हैं। साठ परसेंट हिंदी में, हिंदी को एच लिख दिया करो, सत्तर परसेंट गणित में, गणित को एम लिख दिया करो, चालीस परसेंट दोनों में चालीस परसेंट, यहां आ जाएगा बीस परसेंट केवल हिंदी, ये पता लग गया, तीस परसेंट केवल गणित, ये भी पता लग गया। तो कुल मिलाकर हो रहा है नब्बे परसेंट। तो दस परसेंट क्या हो रहे हैं, फेल हो रहे हैं लोग, और दोनों में फेल होने वाले पांच सौ चालीस दस परसेंट के बराबर हैं। तो कुल छात्रों की संख्या पंचावन सौ आंसर। बहुत बढ़िया, यही तो चाहता हूं, आप फोड़ते जाइए, यही है बस सीखना। बहुत बढ़िया यार, बहुत गजब, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न करिए, देखते हैं कौन करता है। समय शुरू हो गया आपका, और वीडियो को लाइक शेयर करते जाइए, और आंसर चाहिए मेरे को। पहले ये पहचानिए कि पास का या फेल का है। कम ऑन, ये हुई ना बात।
चलिए भाई समय हो गया। सर इक्यावन परसेंट अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं, हाँ, ठीक है भाई, और पैंतालीस परसेंट गणित में फेल हो रहे हैं। अंग्रेजी इक्यावन परसेंट फेल वाले, मैथ पैंतालीस परसेंट फेल वाले, कोई दिक्कत नहीं है। यदि इक्कीस परसेंट छात्र दोनों में फेल हो गए, यहां आ गया तीस परसेंट और यहां कितना आ गया चौबीस परसेंट, ठीक है, ये फेल वाले हैं ना सारे, तो ये हो गया सर पैंतालीस और तीस, पिचहत्तर परसेंट। तो ये फेल हो रहे हैं, तो पास होने वाले कितने, पच्चीस परसेंट, और पच्चीस परसेंट ही किसके बराबर है, वन नाइनटी नाइन के, क्योंकि इतने छात्र पास हो रहे हैं। तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, एक बटे चार होता है, चार का गुणा कर दो, इकाई अंक से भी हो जाएगा, और हंड्रेड परसेंट अगर निकालना चाहते हो तो चार का गुणा कर दो, सात सौ साठ और नौ चौके छत्तीस, सेवन नाइनटी सिक्स। जामा पहना दिया। एक बार यस या नो में जवाब दे दीजिए कि सर मजा आ रहा है। और venn diagram की तो अभी शुरुआत हुई है, ऐसी ऐसी चीजें सीखने को मिलेंगी जो पेपर में आएंगी और आप नहीं कर पाओगे। मैं सिखा दूंगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये गारंटी है भाई अपनी। चलिएगा। हाँ भाई, आज सीजीएल मेंस का पेपर था भाई, क्या बोल रहे हैं बच्चा एक, हाँ सर सीजीएल मेंस का पेपर था, मस्त गया, छियासी अटेम्प्ट किया है, बहुत बढ़िया राजेश, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, देखता हूं कौन जामा पहनाता है तसल्ली से। अब परसेंटेज नहीं है, आंसर दीजिए, कम ऑन। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, आराम से बनाओ। चलो सर कैसे करूंगा, कैसे होगा, आ जाइए। एक कक्षा के साठ विद्यार्थियों में से उनतीस ने गणित और बत्तीस ने जीव विज्ञान विषय का चयन किया। गणित मतलब मैथ उनतीस, बायोलॉजी बत्तीस, आराम से साठ छात्र हैं। अब आठ ऐसे हैं जिसने किसी का भी चयन नहीं किया, तो साठ में से आठ तो बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस हो गए। यानी कि आप अगर इस गोले में बच्चे भरोगे तो वो बावन में से भरोगे। बात तो सही कह रहे हो सर। तो भाई ये कहना चाह रहा हूं कि कुल मिलाकर इन दोनों को अगर आप जोड़ रहे भी हो, जोड़ लो, इकसठ आ रहा है। तो भाई इकसठ जो आ रहा है वो कैसे आ गया? है तो बावन ही छात्र, इन दोनों को जोड़ने पर इकसठ आ रहा है। तो बोले सर इकसठ इसलिए आ रहा है हैं बावन छात्र, क्योंकि जो नौ छात्र है ना वो कॉमन है बीच में। अच्छा, तो पूछा क्या गया है कि कितने छात्र ने गणित और जीव विज्ञान दोनों का चयन किया, तब जाके बात बनी नौ छात्रों में। मजा आ गया, समझ में आ गया, बात क्लियर हो रही है मेरी? मैं यूं समझा रहा हूं कि इकसठ जो हैं वो तो टोटल आ रहे हैं सर। अब आप बोलोगे सर हैं तो बावन ही, इकसठ का मतलब आना चाहिए। बोले भाई ऐसा है कि बीच में कुछ कॉमन है, तो ये कॉमन वाले निकाल लिए नौ छात्र। अगर प्रश्न पूछ ले कि ये बताओ केवल और केवल मैथ में कितने हैं, मैथ के कितने केवल और केवल, तो venn diagram ही सहारा है, हारे का सहारा venn diagram हमारा। ये पूछ ले कि मैथ में कितने हैं, तो आंसर होगा कितना, बीस केवल मैथ में। पूछ ले कि केवल बायोलॉजी में कितने हैं, बोलो दो खत्म सात घटा दी तेईस। ऐसा होता है। उम्मीद करता हूं कि क्लैरिटी आ जाए बस आपको, खत्म काम। आइए अगला प्रश्न बनाइए, समय शुरू करता हूं, जामा पहनाइए। कम ऑन गाइस, छोड़ना नहीं है। पेपर में ये प्रश्न कितनी बार आया है, हर बार बच्चा गलत करता है। ये लीजिए, सही तरीका मैं समझाऊंगा। अच्छा क्वेश्चन है, समय लगेगा, टाइम ले लो चाहे। सर ऐसा क्वेश्चन कैसे होगा, होता तो नहीं है। एक कपड़े की दुकान में पंद्रह ने काली पोशाक खरीदी, पंद्रह ने लाल पोशाक खरीदी। अब सब लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि ज्यादा होशियारी ना करें, सब सामने देखें बस, मैं सब समझा दूंगा, ठीक है। चलिए, हाँ, हम्म, रटे रटाए आंसर देने आ गए बच्चे, बताओ। फिर कहते हैं सर सिलेक्शन नहीं हो पाता है। रटे रटाए आंसर दे दो भाई, मैं यही तो पूछूंगा तुमसे कि तुम रटा रटाए आंसर कैसे दे पा रहे हो, अभी पूछूंगा, आओ, है ना। क्योंकि एक कपड़े की दुकान में पंद्रह ने काली पोशाक खरीदी और पंद्रह ने लाल खरीदी और बीस ने नीली खरीदी। ठीक है सर, मैंने एक venn diagram बना देना खूबसूरत सा, आप प्लीज समझना है ना, क्योंकि यहीं से शुरुआत हो रही है आपके तीन वालों की। अब दो वाले तो सारे कर लोगे। अब बोला जा रहा है सर ब्लैक पोशाक, रेड पोशाक और नीली पोशाक।
ठीक है, ठीक है। पंद्रह ने ब्लैक पोशाक है, पंद्रह ने लाल पोशाक है और बीस ने नीली पोशाक है। शॉर्ट ट्रिक भी मेरे पास है, लेकिन शॉर्ट ट्रिक वो चीज होती है जो समझ में नहीं आती है, बेसिक जो होता है वो समझ में आता है, तो कृपया करके समझने की कोशिश करिएगा। चलिए आराम से, है ना। मैं ये बोलता हूं दोस्तों कि दो ने तीनों रंग की खरीदी, यहां दो आ गया मेरे पास, और आठ ने इनमें से कम से कम दो रंग की खरीदी। अब इस लाइन का मेरे को आप लोग मतलब बताओगे, कोई नहीं बताएगा, केवल आप लोग बताओगे। अगर मैं इस वाले को ए मान लेता हूं, इस वाले को बी मान लेता हूं, इस वाले को सी मान लेता हूं, तो आप मुझे बताइए आठ ने इनमें से कम से कम दो रंग की पोशाक खरीदी, तो A plus B plus C क्या होगा? बोलो। अच्छा क्वेश्चन है, मैं कह रहा हूं ना, बड़ा दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा। तो मैं ये लिखता हूं कि आठ ने इनमें से कम से कम दो रंग की, कम से कम का क्या मतलब है? कम से कम का मतलब है दो रंग वाली और तीन रंग वाली दोनों आएंगी। हाँ या ना बोलिए भाई, यही तो बोल रहा हूं मैं तुमसे बोलूं कि तुम कम से कम दो रोटी खाते हो, तो कम से कम का मतलब तुम दो तो खाओगे ही खाओगे, तुम तीन भी खा सकते हो, तुम चार भी खा सकते हो, तुम पांच भी खा सकते हो। तो यहां कम से कम आठ ने इनमें से कम से कम दो रंग की पोशाक खरीदी, इसका मतलब आप दो रंग वाली भी खरीद सकते हो, आप तीन रंग वाली भी खरीद सकते हो। तो क्या मैं इस सभी को नहीं ले लूं क्या? बोले सर ठीक है, आप A plus B plus C plus दो बराबर आठ के बराबर कर दो। हाँ या ना मैं बोलते जाना, गलती मत करना क्योंकि मैं साथ में खड़ा हूं तुम्हारे हमेशा। तो यहां पर मैं ये कहना चाहता हूं कि A plus B plus C का जो मान आ गया वो छह आ गया, कोई गलती का चांस ही नहीं है। बोलो भाई, यही समझ होनी चाहिए आपके अंदर। चाहता भी यही हूं। हाँ ठीक है सर, यहां तक आ गया, सबको आ गया, एग्री करते हो? अच्छा, अगर ये टोटल पंद्रह है और इस वाले पोर्शन की मैं बात करना चाहूं तो ये कितना हो जाएगा? बोलो बोलो, कम ऑन। तो सर ये हो जाएगा पंद्रह में से इनको घटाना पड़ेगा, तो पंद्रह में से दो गया तो तेरह माइनस ए माइनस का सी, पंद्रह में से दो गया तो तेरह माइनस का ए माइनस का बी, अठारह माइनस का बी माइनस का सी। यस या नो में बोल देना। और ये खुद की समझ है तुम्हारी, मैं तो तुम्हें चीजें सिखा ही रहा हूं, इतना एक नम, एकदम सॉलिड चीजें सिखा रहा हूं। मैंने ये कहा कि इसमें से ये तीनों घटेंगे तब जो तब जाके तो ये आएगा, इसमें से ये तीनों घटेंगे तब जाके तो ये आएगा, इसमें से ये तीनों घटेंगे तब जाके तो ये आएगा। सही कह रहे हो सर। अब निकालना क्या है, कितने ग्राहक केवल एक रंग की, तो आपको क्या जोड़ना है, इस वाले को, इस वाले को, इस वाले को जोड़ना है। तो तेरह और तेरह छब्बीस और आठ, छब्बीस और आठ चौंतीस और दस चौवालीस।
ठीक है, ए कितनी बार है, दो बार, minus two A plus B plus C. देख लीजिए आप, आपका आंसर क्या आ गया सर, चौवालीस में से बारह चले गए, आंसर कितना आया बत्तीस। This is the right answer. Sir हमने तो रेलवे के पेपर देखे हैं, उनमें तो चालीस दे रखा है। हाँ, तभी तो ऑब्जेक्शन रेस करके बोला गया कि this question is in discrepancy, discrepancy में डाल दिया था ये क्वेश्चन क्योंकि आंसर गलत था। आंसर इसका बत्तीस होगा। तो रटे रटाए आंसर ना दें, लॉजिकल बात करें, आंसर इज थर्टी टू, आपके सामने सारा सबूत है, बस खत्म काम। अच्छा लग रहा है तो जोरदार खींच के लाइक कर दीजिए और अगले खूबसूरत क्वेश्चन की तरफ प्रस्थान करते हैं हम लोग, और ये सबसे अच्छा तरीका है। अगला प्रश्न देखिएगा, ओहो मजा आ जाएगा आज क्वेश्चनों में, आपको खुद अच्छा लगेगा। ये लीजिए, करिए, ट्राई करिए, तीस सेकंड चालीस सेकंड जितना लेना है लीजिए आप, छोड़ो मत, एक एक चीज सॉलिड करा दूंगा तुम्हारी मैं। अच्छा क्वेश्चन है। अब हमेशा venn diagram ये नहीं कि घुस के बनेगा। सर पांच सौ छात्रों की कक्षा में एक समूह में बीस परसेंट को केवल चाय, तीस परसेंट को केवल कॉफी, पच्चीस परसेंट को केवल दूध और दस परसेंट को केवल चाय कॉफी। इसका मतलब चाय कॉफी को एक साथ में डालना पड़ेगा क्योंकि दस परसेंट को केवल चाय कॉफी, तो मैंने चाय को बोला टी और कॉफी को बोला सी। बीस परसेंट केवल चाय और तीस परसेंट केवल कॉफी। अच्छा ओके, केवल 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 है ना, ध्यान रखना है ना, हर चीज का मतलब होता है, उस मतलब को समझ लेना बस आप। ठीक है भाई साहब। हाँ सर दूध वाला क्या है, ये रहा, पांच परसेंट को दही और दूध, तो दूध दही एक साथ बनेंगे। तो मैंने बोला सर पच्चीस परसेंट को केवल दूध, तो पच्चीस परसेंट को केवल मिल्क और पांच परसेंट को दही भी है। तो बोला गया सर शेष को केवल दही, तो कितना बचा शेष सर, तीस और तीस साठ और साठ और चालीस सौ, सॉरी साठ और तीस नब्बे, नब्बे और दस सौ, बस भर गया venn diagram. ये दही हो गया भाई अपना, कर्ड दही। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, उन छात्रों की संख्या के बीच का अनुपात बताओ जो चाय और दूध पसंद करते हैं। तो चाय वाला तो देखो सर ये रहा तीस, और दूध वाला ये पूरा आएगा तीस, क्योंकि केवल नहीं बोला है ना दोस्तों, तो आंसर एक अनुपात एक होगा। गलती से भी गलती मत करना क्योंकि वो पकड़ लेगा एग्जामिनर आपको, है ना। ठीक है, मजा आ रहा है? चलिए, ये देव जाएगा बेचारा, एक कभी कभी तो कर रहा है, और लेकिन ये स्पैम करने वाले मेरे को पसंद ही नहीं है, मैं इनको आउट कर देता हूं क्लास से। मजा आ गया डियर? एक बार बोल दीजिए कि यस सर, थम्स अप कर दीजिए एक बार। अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, अगर आप नहीं भी कर पा रहे हो और अभी मैं करा रहा हूं तो देख रहे हो तो भी बहुत हेल्प मिलने वाली है पेपर में, है ना डियर। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, पूरी क्लियर है पिक्चर। आपका समय शुरू करता हूं, लीजिए चालीस पैंतालीस सेकंड, लेकिन आंसर चाहिए मेरे को यार। हाँ, और कल आपका ज्योमेट्री होगा भाई, तैयार रहना, कल ज्योमेट्री होगा भाई साहब, मजा आ जाएगा। और कल चार बजे फॉर्मूला रिवीजन भी है, मतलब अंत आखिरी प्रहार टू, पार्ट टू। आइए, एक विद्यालय में कुछ विद्यार्थी हैं, नब्बे विद्यार्थी हिंदी, पिचहत्तर विद्यार्थी गणित और अट्ठावन विद्यार्थी अंग्रेजी, छत्तीस हिंदी गणित। अच्छा भाई, इसने मुझे स्पष्ट कर दिया कि तीन वाला बनेगा, और मैं भी नहीं रुका, मेरे को भी ज्यादा एक्साइटमेंट था कि मैंने कहा यार एक बार कर ही देते हैं इसको। चलिए, मैंने लिखा सर हिंदी को एच, मैथ को एम और इंग्लिश को ई। आराम आराम से बनाना सीखिए। सर नब्बे आ गए छात्र हिंदी वाले, पिचहत्तर आ गए गणित वाले, जिनको नहीं आता वो देख लो मैं कैसे रंगोली भर रहा हूं। अट्ठावन हो गया भाई अंग्रेजी वाले। किसी को कोई परेशानी है यहां तक? थर्टी सिक्स हिंदी और गणित, तो लीफ पर आता है, है ना, अंदर नहीं आता कहीं पर, ऐसे लिखा तो लीफ पर थर्टी सिक्स। पैंतीस हिंदी अंग्रेजी, ये लीफ हो गई इसकी, और पच्चीस अंग्रेजी व गणित। अरे वाह, और तीनों का अठारह, ये बीचों बीच आ गया तीनों का। अब यहां देख लो आप, ये अठारह हो गया, ये हो गया सात हो गया, ये हो गया अठारह सत्रह, ठीक है। अब बोला गया है उन विद्यार्थियों की संख्या जो केवल एक विषय पढ़ते हैं, यानी कि ये निकालने हैं आपको। कैसे निकालोगे? अठारह तीन चौवन, चौवन तिरपन घटा दो, तिरपन जैसी घटाओगे सैंतीस रह जाएगा। छत्तीस और सात तैंतालीस, तैंतालीस घटाओगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू। और पैंतीस और सात बयालीस, बयालीस घटाओगे सोलह। आपको बस पूछा गया कि केवल एक विषय पढ़ते हैं तो यही वाले लेने हैं बस तीनों। तो सर देखो सात और दो नौ और छह पंद्रह का पांच, एक चार और तीन सात और एक आठ, आया आंसर आप लोगों का? बहुत बढ़िया यार, मैंने देखा नहीं था, मुझे लग रहा था कि आप करोगे या नहीं कर पाओगे, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया कर रहे हो भाई साहब। और ऐसे ही करते रहे ना, क्या एग्जाम है, कोई एग्जाम नहीं है, सब फोड़ दोगे तुम, ये मेरी गारंटी है। अच्छा लग रहा है डियर, एक बार बोल दीजिए कि यस सर मजा तो आ रहा है बहुत ज्यादा। एक बार आपसे चाहता हूं यार, एक बार चीयर अप करिए और इसी तरह से एंजॉय के साथ पढ़िए। पढ़ाई ऐसी ही होनी चाहिए, आए या ना आए, बस चीयर अप होना चाहिए पूरा, क्योंकि आएगा तो सही, फोकस रखना बस। अगला प्रश्न अच्छा है, आप में से ही बनाएंगे कोई लोग, और मैं आप लोगों को मौका दे रहा हूं, 45 सेकंड दे रहा हूं, देखता हूं कौन करता है आज। दिखाई दो यार तुम, अब बहुत हो गया तुम, मतलब बहुत दुनिया ने सुना लिया तुम्हें, अब करके दिखाना है भाई। 8 सेकंड और। चलिए सर, 350 सदस्य रहते हैं, 45 चाय कॉफी दूध, चाय कॉफी कॉफी दूध, तो तीनों वाला बनेगा और कट करता हुआ बनेगा, ये पढ़ते ही पता लग जाएगा और आदत बन जाती है इस चीज की भी। सबसे पहले चाय को लिखिए, चाय कॉफी और मिल्क, 45%, अभी परसेंटेज में ही काम कर रहे हैं ना, डेटा को ले ही नहीं रहे अपन। 45%, 20% कॉफी और 13% दूध पसंद करते हैं। सर 5% चाय कॉफी लीफ पर आ गया है ना, और 3% कॉफी दूध लीफ पर आ गया, ठीक है, और 4% चाय और दूध, और 2% तीनों, तो यहां 2% आ गया, तो यहां 3 आएगा, यहां 1 आएगा और यहां 2 आएगा। तो यहां मैं देखता हूं सर 5 और 2 7 चले गए, हाँ, तो अल्टीमेटली यहां पर आने वाला है 5 गया 38। केवल कॉफी वाले पूछे गए ना, तो इस पे फोकस करो ना गुरुजी। हाँ, तो 5 में से 6 गया 14%। अब 14% आंसर है क्या? हाँ, लेकिन 350 का, तो 350 का 14%, तो आप इसको क्या लिखो, 700 बटे दो, फोर्टी नाइन आंसर आ गया। कैसा लगा दोस्तों क्वेश्चन? अच्छा फोड़ दिया ना तुमने, आ रहा है ना मजा? हाँ, इसी को कहते हैं। देखो सर लर्निंग क्या है? लर्निंग वो है कि आप मजे मजे में सारी चीज सीख जाओ, उसी को सीखना कहते हैं। आना चाहिए यार, आना चाहिए। अब जो पूछे वो निकाल सकते हो आप। venn diagram रंगोली है, भर दीजिए बस। अच्छा लग रहा है, एक बार खींच के जोरदार तरीके से लाइक हो जाए। अगला प्रश्न अच्छा है, मैं फिर से 40-45 सेकंड दे रहा हूं, आप बना लो। क्वेश्चन बाद में करेंगे, इसके क्वेश्चन बाद में करेंगे, है ना। चार क्वेश्चन आते हैं इस पर, एक बार बनाओ, क्या करोगे देखें। गणित और कंप्यूटर में 25 छात्रों की एक कक्षा में 12 छात्रों ने गणित लिया, उनमें से 8 ने गणित तो अच्छा, किंतु कंप्यूटर नहीं लिया है। बना सकते हो, बनाओ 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 बनाओ, चलो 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 चलो, आराम से बना सकते हो सर, 30 सेकंड में भी बन जाएगा, आसान है सर। 25 छात्रों की एक कक्षा है जहां पर मैं मैथ को बोल रहा हूं और कंप्यूटर साइंस को बोल रहा हूं। 12 छात्रों ने गणित लिया है और 8 ने गणित लिया है लेकिन कंप्यूटर यानी कि पर्सनल, यानी कि 4 यहां हो गया, 25 टोटल छात्र हैं, तो 12 ही हो गया तो 13 ये हो जाएगा, बस बन गई रंगोली, हो गया काम। सही है क्या? नहीं, क्यों? 8 ने ये लिया है ना, तो 12 ये, 8 और 4 12, 12 और क्या आ रहा है, आ गया तुम्हारा 13 और 4 17 और 8 25, ठीक है, यही आ रहा है ना, सही है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, उन छात्रों की संख्या कितनी है जिन्होंने गणित और कंप्यूटर विज्ञान दोनों लिया है? 4। हम्म, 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 हम्म। ठीक है। अगला, उन छात्रों की संख्या जिन्होंने कंप्यूटर विज्ञान लिया है लेकिन गणित नहीं लिया है, 13। अगला क्वेश्चन बनाइए, अगला क्वेश्चन आपके लिए है, बनाओ फटाफट यार, टाइम नहीं लगना चाहिए। ये सब क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं आपके, और मजाक में मत ले लेना बिल्कुल भी, मैं भी नहीं लेता हूं। और जामा पहनाना शुरू कर दो। सर एक कक्षा में 100 छात्र हैं जिनमें से 63 सेब पसंद करते हैं और 76 संतरे पसंद करते हैं। venn diagram बना सकते हो? कोशिश कर सकता हूं सर, कैसे कोशिश रहेगी, कोशिश देखते हैं कैसी रहती है। सर 63 तो एप्पल पसंद करते हैं और 76 संतरे पसंद करते हैं, ऑरेंजेस। अब बात आपसे मैंने पहले भी बोली थी कि इन दोनों को जोड़ रहे हो तो महाराज ये हो रहा है 139 और है तो 100 ही, तो 39 कॉमन होगा, कॉमन सेंस वाली बात है। अब 39 कॉमन होगा तो आप यहां से निकाल सकते हो। तो सर 60 और 60 में से 36 घटा दो, जे आ गया 24, और एक जोड़ के 77 में से 40 घटा दो, 37, 27, 77 है ना, में से 40 घटा दो, 37 ही आ रहा है भाई। चलो ये venn diagram बन गया भाई, सबका बन गया था। एक बार जोरदार तरीके से थम्स अप हो जाए, बोले सर बन गया। अब क्वेश्चन देखिए, इनमें से कितने छात्रों को सेब और संतरे दोनों पसंद हैं? सर ये बीच वाला हो गया। अगला, इनमें से कितने छात्रों को केवल सेब पसंद है? केवल और केवल सेब, 24 को हो गया। अगला क्वेश्चन बनाइए, जामा पहनाइए, कमॉन, मजा आ रहा है नहीं आ रहा एक बार बताते रहना, छूटना नहीं चाहिए माहौल। 170 परिवारों के एक सर्वेक्षण में 115 कॉफी, 110 चाय, 130 दूध पीते हैं। इसके अलावा 85 कॉफी और दूध पीते हैं, 75 कॉफी और चाय पीते हैं। अच्छा बात है भाई, इतना क्या पढ़ेंगे, डेटा भरेंगे हम तो। तो आपको पेपर में क्या करना है, इतनी बुद्धि नहीं लगानी, आपको डेटा भरने पर ध्यान देना है। सर डेटा क्या है, आ, 170 परिवार हैं जिनमें कॉफी है, चाय पीने वाले हैं और दूध पीने वाले हैं। 115 अपने कॉफी पीने वाले हैं, 110 अपने चाय पीने वाले हैं और 130 अपने मिल्क पीने वाले हैं। पिचासी कॉफी दूध, पिचासी कॉफी दूध, लीफ पे ले लो, ले लिया लीफ पर, मजा आएगा, ये अच्छा क्वेश्चन है, तरीका शॉर्ट बताऊंगा बिल्कुल। 75 कॉफी चाय, 75 कॉफी चाय और 95 चाय दूध, ओके।
और सत्तर तीनों पीते हैं। ले भाई ये तो हो गया। पता करें कि कितने कॉफी दूध का उपयोग करते हैं लेकिन चाय का नहीं। अरे वाह, अरे वाह, कॉफी दूध का उपयोग करते हैं लेकिन चाय का नहीं, पंद्रह छात्र। हो गया, इजी है। दिखावा कैसा है, दिखावा बड़ा है, इतना टाइम लगाएंगे लेकिन क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। उड़ा दिया ना आपने, एक बार बोल दीजिए कि यस सर उड़ा दिया है। जोरदार तरीके से लाइक शेयर करते रहिए और वास्तव में कर लिया आपने। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए ये रहा, आराम से बनाना, मैं तो समय दे रहा हूं venn diagram का। सर देखिएगा, एक शहर में पिचासी परसेंट लोग द हिंदू पढ़ते हैं, चालीस परसेंट द इंडियन एक्सप्रेस। अच्छी बात है भाई, मैंने वही तीन गोले बनाए, उन तीन गोलों को सेट किया और इन तीन गोलों के सेट करने के बाद आंसर की तरफ देख रहा हूं कि सर देखिए द हिंदू टी एच पिचासी परसेंट, चालीस परसेंट द इंडियन एक्सप्रेस, बीस परसेंट लोग the Times of India T O I, okay relax, बत्तीस परसेंट लोग the Hindu and the Indian Express, leaf पर आ जाएगा, ओके सर नो प्रॉब्लम। तेरह परसेंट लोग the Hindu and the Times of India, ये रहा तेरह परसेंट, और द टाइम्स ऑफ इंडिया और इंडियन एक्सप्रेस दस परसेंट लोग, ओके। ऐसे कितने लोग हैं जो तीनों पढ़ते हैं, यानी कि यहां आपको एक्स निकालना है। क्या जुगाड़ है? किसी के पास कुछ है? दवाई है? दवाई है? बोलो हाँ या ना, बोलो यार है या नहीं है दवाई? बोले सर दवाई है, दवाई बहुत काम की भी है। बोले सर क्या काम की है? आइए, अगर ये आपको निकालना हो और सब कुछ दे रखा हो, एक ही चीज करना है। सर क्या क्या करें? सबर। पहले आप क्या करें, इनको जोड़ें, पिचासी को जोड़ लिया, चालीस को जोड़ लिया, जो जो इंडिविजुअल इंडिविजुअल है ना सारे, इनको जोड़ लो। तो सर जोड़ के देखा, देखो पांच आया और एक सौ बारह और दो चौदह, एक सौ पैंतालीस आ गया।
अच्छी बात है। 145 आ गया। कोई दिक्कत है क्या यहां तक? बोले सर कोई दिक्कत नहीं है, कोनो दिक्कत नहीं है। अब क्या करें, अब क्या बच रहा है, ये लीफ वाले बच रहे हैं, इनको जोड़ो एक तरफ, 32, 10, 42 और 13 55, बस। और एक 100 और है, ये 100 कहां से आ गया अचानक? अरे वो 100% वाला यार, वो भी तो अपने आप में है भाई, टोटल 100% ही तो होंगे जो भी होंगे पढ़ने वाले, तो वो 100 और जुड़ गया, लीफ वाले जुड़ गए और 100 अलग से जो 100% है, हो गया काम। जो इनका डिफरेंस आता है वही आंसर आता है 10%। स्टार बना लेना, पेपर में ये प्रश्न भर भर के आएंगे, एक लाइन में आप उड़ा दोगे, एक लाइन में, समझ रहे हो? ये हुई ना बात। और खींच के जोरदार लाइक शेयर करते रहिए। अगला खूबसूरत प्रश्न तैयार है, इनमें थोड़ा दिमाग लगता है, लेकिन क्वेश्चन अगर करके जाओगे ना तो कोई रोकने वाला नहीं है, ये मेरी गारंटी है। हाँ डी आई वी आई सब कराऊंगा है ना। हम्म, चलिए चलिए कोई नहीं। एक शहर में 56% लोग कॉफी पीते हैं, 48% लोग चाय पीते हैं, 52% लोग दूध पीते हैं, 10% तीनों पीते हैं। ओहो, ये आएगा मजा लड़ने में इसमें। बनाइए venn diagram. अच्छा क्वेश्चंस होते हैं ना जहां मजा आता है, ऐसे क्वेश्चंस करने में ही बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है आपको। आ, सर कॉफी एंड चाय एंड मिल्क। कॉफी पीने वाले 56 हैं, चाय पीने वाले 48 हैं और मिल्क पीने वाले 52 हैं। ओके, 10% लोग सभी तीनों पीते हैं। ये ले भाई। 25% लोग कॉफी और चाय दोनों पीते हैं। 25% लोग कॉफी चाय दोनों पीते हैं। कॉफी चाय दोनों पीते तो यानी कि 15% हो जाएगा यहां पर, क्योंकि 25% टोटल बनाना है। 24% लोग चाय दूध दोनों पीते हैं। चाय दूध, चाय दूध, चाय दूध, ये रहा। कितने? 24% लोग चाय दूध दोनों पीते हैं। ये लो भाई 14% हो गया, 24 हो गया ना टोटल। और 21% लोग कॉफी चाय दोनों पीते हैं, कॉफी दूध, कॉफी दूध, कॉफी दूध, 21% यानी कि 11 हो गया। नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 45 लोग केवल चाय पीते हैं, केवल, तो केवल चाय वाले निकाल सकते हो क्या आप? हाँ, 25 और 10, पैंतीस छत्तीस घटा के बीस परसेंट, तो बीस परसेंट बराबर अगर आपका पैंतालीस है तो आगे की कहानी अब क्वेश्चन के थ्रू आएगी, क्योंकि बोला गया ना पैंतालीस पर केवल चाय पीते हैं। चलिए क्लियर। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो उन लोगों की संख्या बताइए जो तीनों में से कोई भी नहीं पीते। बता सकते हो क्या? चलो बताओ। तो सर कैसे बताओगे आप? मैंने कहा भाई देखो ऐसी बात है, सबको पहले जोड़ना पड़ेगा। हाँ जैसे कि यहां कितना आ रहा है, उनतीस और दस उनतालीस, उनतालीस घटाओगे तो ये हो जाएगा नौ, ये हो गया। अच्छा चौबीस और दस, चौबीस और एक पच्चीस और दस पैंतीस, पैंतीस घटाओगे तो बारह में से पांच गया तो सात और चार में से तीन गया तो एक, सत्रह। सबको जोड़ लो क्योंकि नहीं वाले आ जाएंगे ना उसमें। तो सर बीस पंद्रह पैंतीस, बीस पंद्रह पैंतीस और दस पैंतालीस, पैंतालीस और पच्चीस, बीस पंद्रह पैंतीस और दस पैंतालीस, पैंतालीस और पच्चीस सत्तर, सत्तर सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन और दस एटी नाइन, एटी नाइन और सेवन नाइन्टी सिक्स। तो चार परसेंट ऐसे हैं, ठीक है। तो नाइन्टी सिक्स परसेंट तो हैं और चार परसेंट अलग हैं जो तीनों में से कोई भी नहीं पीते। चार परसेंट किसका? टोटल का। तो यहां मैं ये कह सकता हूं पांच का भाग दे दीजिए तो चार परसेंट बराबर नौ आ गया। अरे यार ये तो गड़बड़ हो गई। अच्छा नौ बराबर होगा क्या? माफ कीजिए माफ कीजिए। अच्छा केवल चाय पीने वाले, सॉरी सॉरी, नौ परसेंट बराबर होगा। हाँ वही मैं कहूं। तो सर एक हंड्रेड परसेंट बराबर हो गया कितना? पांच सौ। चार परसेंट निकालना है, बीस आंसर आ गया। तो पांच सौ का चार परसेंट बीस आंसर आ गया। कैसा लगा क्वेश्चन? अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे, one of the best questions करा रहा हूं मैं। हाँ ठीक है ठीक है <laughs> देख लो यार। अगला करिए चलिए। शहर में लोगों की कुल संख्या का पता लगा सकते हो क्या? कितने? पांच सौ। अभी निकाला था ना, पांच सौ लोग हैं शहर में। अगला क्वेश्चन आपके लिए है, करके बताओ। चलो कम ऑन गाइस, अच्छा सीख रहे हो यार, और ऐसे टॉपिक कोई नहीं कराएगा तुम्हें। कल ज्योमेट्री होगा अपना चार बजे, फॉर्मूला रिवीजन होगा, मजा आएगा, अच्छा लगेगा आपको।
एक विक्रेता है सर, पचास ग्राहकों को तीन अलग अलग रंगों की रेडीमेड पैंट बेचता है। जामा भेजा देता। हम्म चलिए, हाँ हाँ मजेदार चीजें हैं, सारे के सारे क्वेश्चन बढ़िया प्यारे हैं, है ना। देखिए सर, पचास ग्राहकों को तीन अलग अलग रंगों की रेडीमेड पैंट बेचता है। बीस ने खाकी और काले रंग की पैंट खरीदी, दस ने काली और ग्रे रंग की पैंट खरीदी, है ना, और पंद्रह ने ग्रे। मैं कहता हूं भाई तीन वाला बना लो, चुपचाप बना लो, चुपचाप, कोई टेंशन मत लो, सीखने को यहीं से मिलता है, आलस नहीं करना ऐसे क्वेश्चनों में। क्या होता है पेपर में सोचते हैं यार कौन करेगा, लेकिन होंगे सौ बार होंगे। खाकी, ब्लैक एंड ग्रे, ये क्लियर है, ठीक है। बीस ने खाकी और काले, खाकी और काले, और दस ने काले और ग्रे, दस ने काले और ग्रे, और पंद्रह ने ग्रे और खाकी। ओके, कोई दिक्कत नहीं होगी तुम्हें, सीखते जाइए। और दस ने सभी तीनों, तो यहां हो गया दस, यहां हो गया जीरो और यहां हो गया पांच, यही हो गया। और क्या है, कितने ने केवल एक रंग की पैंट खरीदी, कितने ने? अब टोटल ग्राहक कितने, पचास है ना, ठीक है, सब्र कर लेना। तो सर देखो पच्चीस तो ये हो गए, तो यही तो बचे अब, तो पचास में से ये वाले पच्चीस चले जाएंगे तो पच्चीस ही तो बचेंगे केवल। मजा आया नहीं आया यार? मैं बड़ा खुश हूं तुम लोगों से यार, बहुत अच्छा कर रहे हो भाई। यही दिमाग का संतुलन है जो आप अभी बना पा रहे हो, तो पेपर आप फोड़ कर आओगे बढ़िया वाला, छोड़ोगे नहीं आप उसको। अगला करके बताओ, चलो ट्राई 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 करिए, चलिए। और वीडियो को लाइक शेयर दबाकर करना है। कल ज्योमेट्री होगा, उससे पहले कल चार बजे क्या होगा, फॉर्मूला रिवीजन होगा, आखिरी प्रहार पार्ट टू, और उसके बाद साढ़े पांच बजे एनटीपीसी के बेस्ट क्वेश्चंस चल रहे हैं। लीजिए आनंद उठाइए सिलेक्शन के लिए। सर लोगों ने एक समूह, लोगों के एक समूह में दस आम, पंद्रह ने अमरूद और बीस ने अनानास खरीद लिया। दो व्यक्तियों ने, दो व्यक्ति ने सभी तीन, छह व्यक्ति ने इनमें से कम से कम दो। वाह, यही तो खेल हो गया। अब अब आएगा मजा देखो खेल में। देखो ऐसे क्वेश्चन बड़े प्यारे होते हैं यार, जब आप सीखते हो तब आप खुद बनाते हो, गलतियों का पता लगता है, उन गलतियों से समझ में आती है कि क्या की थी भाई, ये नहीं करनी है पेपर में, ये नहीं करनी है। अच्छा कर रहे हो यार, आंसर सही आ रहे हैं। मैं समझाऊंगा वैसे सीखोगे, अभी जैसे सिखाया था ना वैसा ही क्वेश्चन है, पता है ये? हाँ सर, दस ने आम मैंगो, अमरूद गुआवा, अमरूद बोलते हैं गुआवा, अनानास को बोलते हैं पाइनएप्पल। तो दस ने आम, पंद्रह ने अमरूद और बीस ने पाइनएप्पल अनानास। दो व्यक्तियों ने तीनों और छह व्यक्तियों ने कम से कम दो, तो मैंने इनको ए बी सी मान लिया। मेरा तरीका सॉलिड रहेगा हमेशा, ध्यान रखना। तो मैंने जो समझाया A plus B plus C plus two बराबर छह, तो यहां से A plus B plus C बराबर कितना, चार, अभी सिखाया था ना, ठीक है। तो केवल एक फल वाले, केवल एक फल वाले, सेम सेम टाइप का है। तो यहां क्या करो, दस में से दो गया तो आठ, ऐसे डायरेक्ट तरीका बता रहा हूं। पंद्रह में से दो गया तो तेरह, ठीक है, और बीस में से दो गया तो अठारह। इनको जोड़ो, अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीस और दस छत्तीस और तीन उनतालीस, उनतालीस में से क्या घटा दो, two times of A plus B plus C. This is the actual method जो कि आपको करना है पेपर के लिए। आंसर आ गया इकतीस। अभी जस्ट सिखाया था ना, टाइम नहीं लगेगा, रबड़ बना दोगे तुम, खतरनाक आदमी हो यार तुम, ऐसी थोड़ी ना हो। अभी सिखाया था ना मैंने, ये तो पूरा लिखा नहीं, मैंने तो केवल क्या किया, दस में से दो घटाया आठ, दस में से पंद्रह में से दो घटाया तेरह और बीस में से दो घटाया अठारह। मुझे पता है ए और सी भी घटेगा, मुझे पता है बी और सी भी घटेगा, मुझे पता है सी और बी भी घटेगा। तो टू ए, हम्म, ये वाला ए, ए और ए और बी, तो two A two B two C घट गया। बात बराबर, ये होती है ना बात यार। शॉर्ट हो गया ना, हो जाएगा ना धीरे धीरे और शॉर्ट होता चला जाएगा। एक शॉर्ट और फॉर्मूला है लेकिन वो समझ में नहीं आएगा तुम लोगों के यार, इसलिए मैं बताना नहीं चाहता। एक और एक लाइन वाला है लेकिन वो रटना हो जाता है फिर, मैं इसलिए उसको इंट्रोड्यूस ही नहीं करा रहा आपके सामने, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है, जो अटक गया बोल दिया करो, टेंशन मत लिया करो। अब अगला बनाओ, आप कर सकते हो, मुझे लग रहा है आप ही कर सकते हो, मुझे ये भी लग रहा है। प्लीज डियर, अगर तुमने बना दिया ना तो मेरा दिल खुश हो जाएगा यार, एक बेहतरीन नींद ले पाऊंगा मैं। बना दो यार, उम्मीदों पर खरा उतर जाओ।
बहुत अच्छा किया है यार, मैं उम्मीदों पर खरा उतरवा रहा हूं और तुम्हारी स्पीड नहीं बढ़ रही। स्पीड कैसे नहीं बढ़ेगी, स्पीड कैसे नहीं बढ़ेगी भाई? सर वॉलीबॉल 25, बैडमिंटन 20, क्रिकेट 10, 5 लड़के तीनों और 8 लड़के कम से कम 2, वही खेल हो गया सर। पहले तो ए बी सी निकालो, तो sir A plus B plus C कितना हो जाएगा, इस 8 में से 5 गया तो 3, यही होता है। अब क्या करो बताता हूं, इन तीनों को इसमें से भी 5 घटा दो 20, इसमें से भी 5 घटा दो 15 और इसमें से भी 5 घटा दो 5, तो 20 और 5, 20 और 20 40, 40 में से आपके 6 चले गए, 34 आंसर आया। अब ये प्रोसीजर मुझे पता है, आपको पता है, और आंसर जो आ रहे हैं ना ये बता रहे हैं कि सबको पता है। पहले सबसे पहले किया था तो नहीं हुआ था, दूसरी बार किया टाइम लगा, तीसरी बार किया उड़ा डाला। हाँ यही होता है, यही होता आया है कि practice makes a man perfect, human perfect यूं कहें तो। और आप भी उड़ाइए, कम ऑन गाइस, छोड़ना नहीं है दोस्त। आज से पहले बहुत डरते होगे तुम लोग, है ना? रायता बना दिया तुमने आज इसका, है? ये भी venn diagram सोचेगा भाई कहां फंस गया मैं, किन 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 के चंगुल में फंस गया। सर 30 ग्राहकों में से 10 ने सेवा 1 और 2 को चुना, 15 ने 2 और 3 को चुना, ठीक है। ये सेवा 1 है, ये सेवा 2 है और ये सेवा 3 है। 10 ने सेवा 1 2 को चुना, 15 ने 2 3 को चुना और 10 ने 1 3 को चुना। ये लीफ पर आ गए। 5 ने तीनों में से एक को चुना, 5 ने तीनों में से एक को चुना, कितनों ने तीनों सेवाओं को चुना, ये अच्छा है। अब मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं कि 5 ने तीनों में से किसी एक को चुना है, सही बात है ना। 5 choose exactly one of 3 services. अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, इसको मैं 5 मान लूं तो बोलिए डियर, ऑल कॉमन नहीं है वो, होशियार मत बनो। ठीक है सर। और ये कितना हो जाएगा, अगर इसको आपने x मान लिया तो ये 10 माइनस का x, ये हो जाएगा 10 माइनस का x और 15 माइनस का x। क्या रंगोली आपने भर दी? तीनों वाले को ले ही लोगे आप, इंडिविजुअली बोला गया तो इंडिविजुअली ले लिया। वेरी गुड वेरी गुड, अच्छा कर रहे हो, चलो करो। बोले सर यहां तक तो ओके है, अब आगे बताओ क्या करा जाए। मैंने कहा टोटल कितने ग्राहक है, 30 है, सबको जोड़ो, सबको जोड़ दो, सबको। सर ऐसी बात है, शांति से काम करेंगे हम। 10 और 10 20, 20 और 15 35, 35, एक्स से एक्स गया, माइनस का 2x plus A plus B plus C, ton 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 ton, यानी कि 5 बराबर 30। कोई दिक्कत? काहे की दिक्कत सर, काहे की दिक्कत? एक्स बराबर आ गया 5। तो कितने इन्होंने तीनों सेवाओं को चुना? 5 ने। कैसा लगा दोस्तों तरीका, कैसा लगा? सच बताना, दिल से बताना, कोई बहाना नहीं चलता इसमें, पता है मैथ सब्जेक्ट ही ऐसी है। इन सभी को जोड़ना, जोड़ के 30 के बराबर कर दिया क्योंकि टोटल 30 ग्राहक थे। रायता बनाना सीख गए, अगला बनाइए, अगला बना दीजिए। venn diagram के लिए मैं आपको समय देता हूं 40 सेकंड। अगर तुमने सच में बना दिया 45 सेकंड में भी, एक बार डन कर देना सर, यस सर बना दिया है। समय शुरू होता है अब, कम ऑन। सर 2x कैसे आया? हम्म, अब मैं बताऊंगा, चलो अभी पहले तुम इसको करो, एक मिनट रुक जाओ दोस्तों। बलराम यादव ध्यान नहीं देते हो, नोबिता, सब बता दूंगा मैं, पहले करने दो चुपचाप बच्चों को। चलो तुम ना चैन से जीने दोगे ना चैन से मरने दोगे। हाँ भाई साहब बुद्धि लगा ले यार, मैंने कुछ भी नहीं करा। इनको जोड़ो ना, minus x minus x minus x, minus का थ्री एक्स और ये प्लस का एक्स, तो माइनस का टू एक्स ही तो रहेगा। सिंपल, काहे की टेंशन है। अब इस क्वेश्चन पे आते हैं। चलो सर 110 विद्यार्थी है, 70 विद्यार्थी हिंदी, 60 विद्यार्थी गणित, 54 विद्यार्थी अंग्रेजी, दोनों दोनों दोनों। चलो आ जाओ सर, गोला बना लो, 3 गोला बनेंगे बढ़िया वाले, मैंने कहा बना दिए। आ, हिंदी, मैथ, इंग्लिश, Hindi 70, maths sex math 60 और 54 इंग्लिश, 32 हिंदी गणित, 28 हिंदी अंग्रेजी और 24 ये तीनों में एक्स पढ़ते हैं। कौन करेगा जल्दी बताओ, कौन करेगा? सर मैं करूंगा। कैसे? 70, 54 और 60 को जोड़ डाला, 12 और 6 18, 186, 184। उसके बाद चुपचाप रह जाओ, पहले लीफ वाला ले लो डेटा, 28, 32 और 24 और 110 है वो जोड़ दो, तो 14 सर ये हो रहा है 3 और 3 6 और 3 9, एक सौ चौरानवे, तो अंतर कितना आ रहा है 10, तो यही है। अब सब कुछ हो गया। अच्छा लगता है ना? अब यही तो समझ है आपको, हर टाइप मैंने क्लियर कर दिया। उन विद्यार्थियों की संख्या क्या है जो केवल एक विषय पढ़ते हैं? तो गुरुजी केवल एक विषय पढ़ने वाले चाहिए ना आपको। ये हो गया 22, ये हो गया 18, तो 22 और 18 हो गया 40, 10 50, तो ये हो गया 20। ये कितना हो जाएगा 14, यानी कि ये हो गया 32 और 10 42 और 4 46, ये हो जाएगा 14। और ये कितना हो गया 28 और 4 32 और 10 42, 54 में से 42 गए तो 12। जोड़ना जरा, 32 और 10 42 और 4 46, 46। एस के मैग्नेट कह रहे हैं सर मैं सोच रहा था कि venn diagram क्वेश्चन कहां से पढ़ें, आखिर आखिर में पढ़ा दिया। भाई मैंने तो बहुत बार पढ़ा दिया, लेकिन तुम आखिरी में पढ़ रहे हो। <laughs> मैं सब कराऊंगा, मैंने बोला ना, तुम जितने भी बच्चे नए हैं ना वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मजा आ जाएगा यार। कल बहुत कुछ होने वाला है। 11 बजे वाईफाई स्टडी पर क्लास होगी, उसके बाद 4 बजे फॉर्मूला रिवीजन होगा पूरा मैथ का, और उसके बाद 5:30 बजे वो पेपर के क्वेश्चंस होंगे, और रात को ज्योमेट्री होगा। आनंद ही आनंद है। उन विद्यार्थियों की संख्या बताओ जो कम से कम दो विषय पढ़ते हैं, कम से कम एटलीस्ट दो, इन सबको जोड़ दो तो ये हो गया 40, 40 और 10 50 और 50 64, 64। तो कम से कम का मतलब दो वाले भी और तीन वाले भी। अगला करिए, उन विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात क्या है जो केवल अंग्रेजी और गणित, केवल अंग्रेजी और जो केवल गणित पढ़ते हैं, केवल अंग्रेजी और केवल गणित, केवल अंग्रेजी और केवल गणित, 12 और 14, छह सात। एक्स का मान बताओ, एक्स का मान क्या है? दस। बस। कैसा लगा ये खूबसूरत सा सेशन, जल्दी से बता दीजिए मुझे। आप सभी लोग जोरदार तरीके से लाइक शेयर करेंगे, इतना मैं चाहता हूं बस आप लोगों से। कल होगा चार बजे, तैयार रहिएगा, आखिरी प्रहार ग्रुप डी पर, छोड़ेंगे नहीं इसको हम, और हर एग्जाम में काम आने वाली चीजें हैं। मैथ का महा मुकाबला तो सोलह अगस्त को होगा, मंगलवार को, और पांच बजे आपकी जो क्लास चलती है साढ़े पांच बजे, उसे जरूर लिया करो। मैंने आज एनटीपीसी के शानदार क्वेश्चन कराए हैं, उन्हें जरूर करना, वो बेस्ट क्वेश्चंस बहुत काम आने वाले हैं। कल भी साढ़े पांच बजे होगी, और रात को नौ बजे कल होगा, रात को नौ बजे कल इसी सेशन में ज्योमेट्री होगा। ज्योमेट्री, ज्यामिति आपका सपना। हाँ, और अंतिम dose second part paper two wifi study पर ग्यारह बजे होगा। तो सेशन को लाइक शेयर दिल से करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और खूबसूरत चीजें मेरे साथ पढ़ते जाइए, इसी तरह से प्यार बांटते रहिए। मैं यही चाहूंगा। अनअकैडमी पर अगर आप मेरे साथ मेरे रैंकर्स बैच में नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाना। बहुत ही शानदार ये बैच आपके सामने आ रहा है, जहां मैं कंप्लीट मैथ पढ़ाने वाला हूं। साहिल टेन कोड लगाकर ही जुड़ना, और अभी बारह तारीख से पहले पहले जुड़ जाओ, क्योंकि चालीस इकतालीस परसेंट तक का फायदा मिल रहा है, छह महीने का एक्सटेंशन मिल रहा है, इसलिए साहिल टेन लगाकर अभी जुड़ो और मौके का फायदा उठाओ, ऑफर का फायदा उठाओ, मेरे कोर्स के साथ जुड़ने का खास मौका पाओ। ये मेरी बुक फ्लिपकार्ट अमेजॉन पर मिल रही है, सारी टीचर्स की क्लास मिल जाएगी। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके एसएससी एग्जाम पर जाना, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना, एक सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट करना चौबीस महीने का, और नीचे साहिल टेन लगा देना, अप्लाई कर देना फिर, है ना। ये कोड है, बहुत काम का है, है ना। चलिए बस जुड़ो भैया नए कोर्सेज के साथ में। आस्क डाउट, रेज एंड सारे फीचर्स मिलेंगे। टेलीग्राम पर डाल दूंगा मैं पीडीएफ हर सेशन की। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। जैसे कि मैं अभी देख पा रहा हूं, अभी भी मतलब बीस परसेंट बच्चे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। कर लो भाई, बहुत काम आएगा। एनालिसिस वेनालिसिस के लिए नंबर दे देता हूं, eight double zero five six six three one zero one. कौन कौन विद्यार्थी ऐसा है जिसका एग्जाम होगा सत्रह से पच्चीस के फेज में, जिस जोन से वो बिलोंग करते हैं ना उसी हिसाब से, ठीक है। चलिए ओके सर, केक कहाँ लीजिए, आधा तो मैं खा गई। सर केक खा लीजिए।
खा लेंगे। सर टाइम एंड वर्क का सेलेक्टेड क्वेश्चन की क्लास लीजिए। सब कुछ ले लिया संजय, कुछ मत करो, मेरे चैनल पर जाओ, प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाकर अभी जाकर देखो। कोई भी टॉपिक पढ़ना है ना, अभी जाकर देखो। अभी तो पढ़ाया है, एक लाख से ज्यादा बच्चों ने देख लिया वो, तुम पता नहीं कहां खो रहे हो। लेट हो लेकिन ऐसा मत बनो कि तुम एक बेहतरीन चीज को खो दो। आप जाओ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, सारी चीज आपको मिल जाएगी, ठीक है। अच्छा, अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। Take care, love you all.